Hi friends, best business NB channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करेंगे दोस्तों IBD यानी गंभोरो बीमारी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, गंबोरो बीमारी एक घातक बीमारी होती है। अगर ये आपके पोल्ट्री शेड पर आ जाती है तो आपका नुकसान होना तय हो जाता है। इसीलिए दोस्तों आज इस बीमारी के बारे में आपको पूरी जानकारी वीडियो में दी जाएगी कि मेडिसिन कौन सी देना है, गंबोरो बीमारी आती कैसी है, उसका इलाज क्या करे, उससे क्या नुकसान होता है, क्या प्रॉफिट होता है और बीमारी अपने पोल्ट्री शेड पर ना आए इसलिए क्या करना पड़ेगा। अगर बीमारी आती है तो पोस्टमार्टम करने के बाद में उसको कैसे पहचाना जाएगा और देसी इलाज में हम उसे क्या दे सकते हैं, यह सभी जानकारी आपको वीडियो में दी जाएगी। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। और अगर कोई नए मित्र पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में दिया हुआ बेल आइकॉन भी दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
गंबोरो यानी IBD disease यह बॉयलर बर्ड्स में ज़्यादातर दो सप्ताह से लेकर चार सप्ताह के बीच में यह ज़्यादातर पाई जाती है दोस्तों।
Desi murgi में यह बहुत कम आती है क्योंकि Desi murgi ऑलरेडी स्ट्रांग होती है, उस कारण इस वायरस का जो खतरा है वो बहुत कम होता है Desi murgi में। बट broiler बर्ड्स पे इसका खतरा ज़्यादा होता है। ऐसा नहीं है कि Desi murgi में ये गम्बोरा आ नहीं सकता, आ सकता है, बट आया भी तो उसकी तीव्रता थोड़ी कम रहेगी और थोड़ा आने का जो प्रतिशत है वो कम रहता है। जी हाँ दोस्तों, वैसे ये दो सप्ताह से चार सप्ताह के बीच में आ सकती है, लेकिन कभी-कभी बड़ी मुश्किल से मान लो 500 हज़ार बैच के बाद एक आधी बैच ऐसी भी हो सकती है कि पाँच दिन का चूजा हो, दस दिन का चूजा हो या बारह दिन का चूजा हो, उसमें भी इसके गंबोरो के सिम्टम कभी-कभी दिखना शुरू हो जाते हैं। कभी-कभी बड़ी मुश्किल से छोटे चूजों में भी इस बीमारी को पाया जाता है। यह दोस्तों छुआछूत वाली बीमारी भी इसे कहा जाता है क्योंकि ये बहुत तेज़ी से फैलती है। ये बीमारी एक वायरस के कारण आती है दोस्तों, उसका नाम है रियो वायरस, उसे बिरना वायरस भी कहा जाता है। ये बीमारी जो अपने पोल्ट्री शेड में फैलती है दोस्तों, वो एक बर्ड से दूसरे बर्ड्स में जाती है। फिर वो आप बर्ड्स टू बर्ड्स भी बोल सकते हैं, लीटर के माध्यम से, यानी संक्रमित जो लीटर होता है उसके माध्यम से भी ये फैल सकती है, संक्रमित पानी के माध्यम से भी फैल सकती है। ये आपस में एक दूसरे के साथ कोई भी चीज़ से यह वायरस फैल सकता है। साथ ही दोस्तों ये बाहर से बीमारी लगभग किसी इफेक्टिव पोल्ट्री शेड से अगर किसी तरह की कोई चीज़ें आप मंगवाते हो या फेड आता है या और भी कोई चीज़ आती है ब्रूडर डिंकर, उसके साथ भी दोस्तों ये वायरस आपके पोल्ट्री शेड में आ सकता है। किसी भी कारण से अगर आपके ब-, पोल्ट्री शेड में यह वायरस आता है दोस्तों, तो सबसे पहले बर्ड्स का मुंह, आँख तथा श्वसन तंत्र, इस माध्यम से वह बर्ड्स के शरीर में पहुंचता है और वहाँ से फिर बाकी बर्ड्स में पहुंचना शुरू हो जाता है।
अब बात करते हैं दोस्तों इसको पहचाने कैसे, इसके लक्षण क्या होते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों जो बर्ड्स होता है ना वो सुस्त बैठा होता है, साथ ही एकदम से आपका मोर्टेलिटी बढ़ जाएगा। जी हाँ, मान लो रोज का एक का दुक्का मोर्टेलिटी मिल रही है और आज एकदम 25-50 मिल गई, दूसरे दिन और बढ़ गई, तो एकदम से मोर्टेलिटी यानी जो मृत्यु दर है वो एकदम से बढ़ जाता है। साथ ही दोस्तों जो बर्ड्स जितना दाना खाना चाहिए उतना दाना नहीं खाता, दाना कम हो जाता है खाना। साथ ही दोस्तों जो बर्ड्स ज़्यादातर ऐसे बैठे हुए ज़मीन से चिपके हुए दिखते हैं, उनकी जो बीट होती है वो सफ़ेद होती है, पतली। साथ ही दोस्तों कि बर्ड्स के ऊपर जो पंख है वो थोड़े ऐसे खड़े नुमा दिखते हैं, ज़्यादा खड़े नहीं बट खड़े नुमा, जिसे कांटा आना भी कहते हैं लोकल लैंग्वेज में, तो खड़े नुमा उनके जो पंख है वो हो जाते हैं। उसके बाद में नॉर्मल इफेक्टिव बर्ड थोड़ा लंगड़ाते हुए या घुटनों पे चलते हुए भी गम्बोरो डिसीज में देखा जाता है। तो ये हो गए दोस्तों लक्षण। अब बात करते हैं अगर आप उसका मरे हुए बर्ड्स का अगर पीएम करते हो तो सबसे पहले उसकी जो जांग होती है दोस्तों, जांगों पे ऊपर आपको मस्कुलर हेमरेज देखने को मिलेगा। मस्कुलर हेमरेज यानी खून के ऐसे धब्बे धब्बे आपको पीएम करने के बाद उसकी जांघों पे ऊपर दिखेंगे। उसके बाद में दोस्तों उसका जो बरसा है उसकी साइज़ हल्की सी बड़ी हुई दिखेंगी या फिर उसके ऊपर सूजन दिखेंगी। बरसा यानी दोस्तों जहाँ से बर्ड्स बीट करता है तो बीट करने की जगह पे अंदर के साइड में सफ़ेद नुमा एक बॉल होता है, उसे बरसा कहा जाता है दोस्तों। दूसरी बात, पेट में दाना खाने के बाद पचाने की जो थैली होती है बर्ड्स के अंदर, वो थैली को जो कनेक्टिंग पाइप होता है दोस्तों लेटर, उसको अगर आप फाड़ के दिखेंगे दोस्तों तो उसके अंदर भी आपको हेमरेज दिखेगा। अगर आपको इस तरह से जैसे आप फोटो में देख रहे हो इस तरह से हेमरेज अगर दिखा दिखता है तो मान लीजिए IBD आपके बर्ड्स में आ चुका है, यह पूरी तरह से गम्बोरो है। अब करते हैं दोस्तों बात इसके इलाज की। तो अगर IBD आपके बर्ड्स में आ जाता है तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए दोस्तों कि IBD का 100% इलाज उपलब्ध नहीं है। जी हाँ, IBD का 100% मेडिसिन इलाज नहीं है, बट ऐसा नहीं है कि इलाज नहीं है तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। वायरस की तीव्रता को हम पूरी तरह से कम करके नुकसान कम कर सकते हैं। वैसे देखा जाए तो आप कुछ भी नहीं करोगे तो एक सप्ताह के अंदर ये वायरस अपने आप खत्म हो जाएगा।
लेकिन एक सप्ताह के अंदर आपका कितना लॉस होगा, आपका कितना बर्ड्स मरेगा, यह सब डिपेंड करता है दोस्तों वायरस के ऊपर कि वो आपके पोल्ट्री शेड में कितना स्ट्रांग है, कितना एक्टिव है, साथ ही आपका जो बर्ड्स का इम्यून सिस्टम है वो कितना अच्छा है, कितना काम कर रहा है, कितना सही चल रहा है, सब बातें इस पे डिपेंड करेगी। लेकिन वैसे बैठने से अच्छा दोस्तों आप ह्यूमन सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी आप मेडिसिन दे सकते हो और वायरस को ख़त्म करने के लिए भी मेडिसिन दे सकते हो। तो मेडिसिन में इलाज में बात करते हैं दोस्तों कि सबसे पहले तो आप ह्यूमन सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए इम्यूनिटी टेक, इम्यूनिटी बूस्टर, ऐसी बहुत सारी ह्यूमन सिस्टम बढ़ाने के लिए दोस्तों मेडिसिन आती है, वो आपको कंटिन्यू चार दिन लगाना है। उसके साथ दोस्तों वायरस को ख़त्म करने के लिए ई केयर सी, जैसा कि आप अभी पिक्चर देख रहे हो, ई केयर सी जैसी बहुत सारी मेडिसिन मार्केट में गंबोरों के लिए आती है, जो गंबोरों की तीव्रता कम करने के लिए यूज़ की जाती है। तो आप ऐसी मेडिसिन कंटिन्यू चला सकते हो। साथ ही दोस्तों इस मेडिसिन से क्या होगा कि वायरस जो है उसकी तीव्रता कम होगी और जो वायरस मल्टीप्लाई होके ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता है वो पूरी तरह से रुक जाएगा। पूरी तरह से वायरस ख़त्म तो नहीं होगा बट रुक जाएगा। उसके साथ दोस्तों आपके बर्ड्स का जो ह्यूमन सिस्टम है वो भी बढ़ते जाएगा और ह्यूमन सिस्टम बढ़ने के कारण दोस्तों ये वायरस को अपने आप, यानी वायरस से बड़ा आपके बर्ड्स का ह्यूमन सिस्टम हो जाएगा, इस वजह से वो गंबोरो अपने आप धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो मेडिसिन आपको चार दिन लगातार देना ही है दोस्तों। हो सके तो अपने पोल्ट्री शॉप जाकर गंबोरो की पूरी जानकारी दीजिए और वहाँ से मेडिसिन लेके या फिर किसी डॉक्टर की सलाह से ही मेडिसिन दीजिए। और जो भी मेडिसिन आप दे रहे हो वो मेडिसिन का अगर स्प्रे भी किया जाता है तो उसका स्प्रे भी आपको रोज़ डेली स्प्रे करना है, या फिर आप बी नाइन ज़ीरो फोर इस मेडिसिन का भी स्प्रे कर सकते हो। इससे क्या होता है दोस्तों, लीटर हो गया, ड्रिंकर हो गया, फीडर हो गया, आपकी नेट हो गई, इस पर
जो वायरस होता है दोस्तों वो भी स्प्रे करने से खाक हो जाता है, इसीलिए दोस्तों आप स्प्रे ज़रूर कीजिएगा। साथ ही दोस्तों आपके यहाँ पे जो भी इम्यूनिटी बूस्टर मिलता है उसका इस्तेमाल तो कीजिए, जहाँ तक हो सके तो ई केयर सी करके मेडिसिन आती है दोस्तों, इसको आप ज़रूर दीजिए। अगर आप ई केयर सी दे रहे हो और आपका बर्ड छोटा है तो आप 50 से 60 ग्राम दिन भर के पानी में आप दे सकते हो। अगर आपका बर्ड्स बड़ा है, एक के जी के डेढ़ के जी के करीब है या 800-900 ग्राम से ऊपर है तो आप 80 से 100 ग्राम तक भी दिन भर के पानी में मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके आजू बाजू डॉक्टर नहीं है, मेडिकल स्टोर नहीं है, पोल्ट्री शॉप नहीं है, तो आप देसी इलाज में सबसे पहले तो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए दोस्तों आप 250 ग्राम एलोवेरा 1000 बर्ड्स के पीछे 10 घंटे के पानी में आप लगा दीजिए। उसके बाद में दोस्तों 14 घंटे के लिए एक ग्राम चीनी और आधा एम एल दूध, ये हिसाब से दोस्तों आप मिश्रण बनाकर तीन बार, चौदह घंटे में तीन बार आप उन्हें डिंकर डोज दे सकते हो। इससे जो वायरस की जो तीव्रता है वो कम हो जाएगी और बर्ड्स का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होके वायरस से बर्ड्स लड़ पाएगा। इससे दोस्तों आप अपना मृत्यु दर यानी बर्ड्स का जो मरना है वो कम करके अपने नुकसान को कम कर सकते हो। वैसे देखा जाए दोस्तों तो इस बीमारी में जो मृत्यु दर है वो 10 परसेंट से लेकर 60 परसेंट तक भी देखा गया है। जी हाँ, इस बीमारी को आप हल्के में नहीं ले सकते। इसीलिए दोस्तों भले ही इसका परफेक्ट कोई इलाज ना हो, बट इसका जो नुकसान है वो हम कम करके अपने पोल्ट्री शेड में आने वाला जो लॉस है उसे भी कम कर सकते हैं। इसीलिए दोस्तों जैसे ही अगर आपके पोल्ट्री बर्ड्स में किसी तरह का कोई गंभोरों का लक्षण सिम्टम दिखता है तो तुरंत उसको पूरी तरह से चेक करके मेडिसिन स्टार्ट कर दीजिएगा, ताकि जो वायरस है वो ज़्यादा ना फैल सके। आपको अगर किसी तरह का कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, हम आपके कमेंट का जवाब ज़रूर देंगे। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक भी करना और ज़रूरतमंद दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।